नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मेरे चैनल kitchen with Shraddha में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो देखकर तो आप लोग ये समझ गए होंगे कि आज मैं अपनी kitchen में क्या बनाने जा रही हूँ। अगर आप लोग अभी तक नहीं पहचान पाए कि मैं आज क्या बनाने जा रही हूँ तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी टेस्टी और जायकेदार चटनी की recipe लेके आई हूँ जिसे हम लोगों ने मार्केट में तो कई बार खाया होगा, लेकिन हमें ये नहीं पता कि इसे मार्केट वाले किस तरह से बनाते हैं। इस चटनी को कई तरह से बनाया जाता है और हर किसी का बनाने का तरीका भी अलग होता है। आज मैं आपको बताऊंगी कि ये चटनी मैं किस तरह से बनाती हूँ। आपको अगर ये मेरी recipe पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। चलिए recipe बनाना शुरू करते हैं। मोमोज वाली चटनी बनाने के लिए हमने चार पके हुए लाल टमाटर ले लिए हैं। आजकल मार्केट में टमाटर बहुत अच्छे आ रहे हैं। साथ में हमने एक नींबू ले लिया है और ये तीखी वाली लाल सूखी मिर्च ले ली है। हमें ये दस बारह मिर्ची लेनी। मिर्च को हमने डंडी तोड़कर आधा घंटे के लिए भिगो दिया है। साथ में हमने आधा इंच अदरक का टुकड़ा ले लिया है, तीन प्याज ले लिए हैं और पंद्रह बीस लहसुन की कलियां ले ली हैं। सबसे पहले हम टमाटर का ये ऊपर वाला भाग निकाल कर टमाटर को मोटे मोटे टुकड़ों में काट लेंगे। हमें इसी तरह से सारे टमाटर काट लेने हैं। टमाटर को हमें बड़े बड़े टुकड़ों में ही काटना है। हमने सारे टमाटर काट लिए हैं। अब हम प्याज को भी बड़े टुकड़ों में काट लेंगे। हमने प्याज को भी बड़े बड़े टुकड़ों में काट लिया है। अब इसी में हम आठ से दस कलियां लहसुन की डाल देंगे। हमें सारा लहसुन अभी यूज नहीं करना है। गैस पर हमें एक छोटा सा पतीला रख देना है या कोई पैन रख सकते हैं। मैंने ये छोटा वाला कुकर रख दिया है गर्म होने के लिए। इसमें हम एक चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे।
तेल हमारा हल्का हल्का सा गर्म होने लगा है। अब इसी स्टेज पर हम इसमें लहसुन डाल देंगे और हमें लहसुन को हल्का सा कच्चापन दूर होने तक भून लेना है। लहसुन को हमें ज़्यादा नहीं भूनना है। इसी में अब हम प्याज को भी डाल देंगे और इसे भी हल्का हल्का भून लेंगे। हमें प्याज को भी ज़्यादा नहीं भूनना है, सिर्फ प्याज का कच्चापन दूर होने तक ही इसे भूनना है। हमने प्याज को भी हल्का हल्का सा भून लिया है। अब इसी में हम टमाटर को डाल देंगे और इसे भी एक मिनट के लिए चलाते हुए भून लेंगे। साथ में हमने जो मिर्ची रखी थी भिगोकर, वो मिर्ची भी इसमें डाल देंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेना है। हमने सारी चीज़ों को अच्छे से एक मिनट तक भून लिया है। अब हमारे टमाटर अच्छे से गल जाएं, इसके लिए हम इसमें आधा चम्मच नमक डाल देंगे और अच्छे से टमाटर को चलाते हुए दो मिनट तक भून लेंगे। हमें टमाटर को तब तक भूनना है जब तक ये अच्छे से पक ना जाएं। गैस की फ्लेम को हमें लो रखना है। हमारे टमाटर हल्का हल्का सा पकना स्टार्ट हो चुके हैं। हमने इसमें नमक डाल दिया था, नमक की वजह से टमाटर जल्दी पकने लग गए हैं। हमें इसी तरह से टमाटर को और पका लेना है। टमाटर हमारे अच्छे से गल चुके हैं। अब इसमें हम आधा कप पानी डाल देंगे और सारी चीज़ों को ढककर दो मिनट तक धीमी आंच पर पका लेंगे। हमें दो मिनट तक ही इसे ढककर पकाना है। हमारे दो मिनट हो चुके हैं और सारी सब्जियां अच्छे से पक चुकी हैं। हमें टमाटर प्याज को इतना ही पकाना है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और टमाटर को ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तब इसे हम मिक्सी के जार में डालकर पीस लेंगे। हमने टमाटर को आधा घंटा के लिए छोड़ दिया था और ये अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब इसे हम मिक्सी के जार में डालकर बारीक पीस लेंगे। हमने टमाटर को मिक्सी के जार में डाल दिया है और इसे बिल्कुल महीन पीस लिया है। हमें इसे इतना ही बारीक पीसना है। हमारी tamatar ki Chatni अच्छे से बारीक पिस चुकी है। अब हम गैस पर एक कढ़ाई रख देंगे गर्म होने के लिए और इसमें एक चम्मच सरसों का तेल डालेंगे।
तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। हमने अदरक को बारीक टुकड़ों में काट लिया है और हमने जो लहसुन बचा के रखा था उसे भी बिल्कुल बारीक टुकड़ों में काट लिया है। दोनों चीज़ों को अब हम तेल में डाल देंगे और लहसुन और अदरक का कच्चापन दूर होने तक हमें तेल में भून लेना है। लहसुन को हमें ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है। लहसुन को हम सिर्फ उसका कच्चापन दूर होने तक ही भूनेंगे। लहसुन को हमें इतना ही भूनना है। अब हमने जो टमाटर पीस कर रखा था वो इसमें डाल देंगे और साथ में ही इसमें हमने जो नींबू लिया था उसका रस डाल देंगे। नींबू के हमें बीज निकाल देने हैं। हमने पूरा नींबू चटनी में डाल दिया है। मोमोज वाली चटनी में लहसुन और मिर्ची की मात्रा थोड़ी ज़्यादा होती है और ये जो लहसुन के छोटे छोटे टुकड़े हैं जब मुंह में जाते हैं तो ये चटनी और टेस्टी लगती है। अब लास्ट में हम इसमें अपने स्वादानुसार नमक डालेंगे। नमक हमने पहले भी टमाटर में डाला था, हमें उसी हिसाब से अपने टेस्ट के अनुसार ही इसमें नमक डालना है। चटनी का टेस्ट बैलेंस करने के लिए अब इसमें हम आधा चम्मच चीनी डाल देंगे। चीनी डालने से इस चटनी में हल्का सा तीखापन भी दूर होगा और ये खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगेगी। चटनी को हमें पाँच मिनट तक धीमी आंच पर पका लेना है। रेसिपी अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आगे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। चटनी को पकते हुए पाँच मिनट हो चुके हैं और ये अच्छे से पक चुकी है। अब हमें गैस की फ्लेम को बंद कर देना है। हमारी मोमोज वाली चटनी बनकर तैयार हो चुकी है। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।